नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने आज बड़ा ऐलान किया। उत्तर प्रदेश भी अब उन राज्यों में शामिल हो गया है जहां पे कि कमिश्नरी सिस्टम लागू होगा। अभी तक देश के पंद्रह राज्यों के इकहत्तर शहरों में ये सिस्टम लागू था, लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में सिर्फ इसलिए लागू नहीं हो पा रहा था क्योंकि आईएएस लॉबी विरोध कर रही थी और किसी भी मुख्यमंत्री ने इतनी हिम्मत नहीं दिखाई कि उस विरोध को दरकिनार करके ये सिस्टम ले आए। दरअसल होता क्या है कि कमिश्नरी सिस्टम में जो आईएएस का पोस्ट होता है, खासतौर से जो डीएम कहलाते हैं, जिनकी डीएम के रूप में पोस्टिंग होती है, जिला मजिस्ट्रेट के मातहत ही एसपी काम करता है। और जब भी लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड कुछ भी समस्या आती है तो उसमें प्रशासन की तरफ से, यानी कि जिला मजिस्ट्रेट या उनकी तरफ से नियुक्त जो पीसीएस अधिकारी, एडीएम, सिटी मजिस्ट्रेट वगैरह होते हैं, उनसे कोऑर्डिनेट करके पुलिस को काम करना होता है। और यदि पुलिस और प्रशासन में मतभेद हो, किसी चीज़ को लेकर के कैसे निपटा जाए, तो वहाँ पे दिक्कत होती है। अब क्या हुआ कि इस सिस्टम से कि योगी सरकार ने न सिर्फ हिम्मत दिखाई बल्कि बताया ये जा रहा है, हालांकि अभी और डिटेल आना बाकी है, नोटिफिकेशन में क्या-क्या आता है, कि मुंबई का सिस्टम लिया गया है। मुंबई के सिस्टम में क्या है और गुड़गांव और दिल्ली में क्या है कि गुड़गांव में पुलिस को जो है वो एक्साइज से रिलेटेड और लाइसेंस से रिलेटेड अधिकार नहीं दिए गए हैं, जबकि दिल्ली में लाइसेंसिंग का अधिकार पुलिस के पास है, बट एक्साइज वाला अधिकार नहीं है। और मुंबई में ये सभी तरह के अधिकार हैं। तो कहा यह जा रहा है कि एक्साइज और लाइसेंस वाला भी अधिकार नोएडा और लखनऊ में जो सिस्टम लागू होने जा रहा है उसमें जिला प्रशासन को दिया जा सकता है। उत्तर प्रदेश के यदि सभी पचहत्तर जिलों पे गौर करेंगे तो पाएंगे कि नोएडा इकलौता ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है। और यहाँ पे कोई यूं भी डीएम बनने में इसलिए ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहता था क्योंकि यहाँ पे ये भी इकलौता शहर है जहाँ पे कि तीन अथॉरिटी काम कर रही है और तीनों अथॉरिटी के जो सीईओ होते हैं वो कम से कम सेक्रेटरी रैंक के होते हैं। लिहाजा जो भी यहाँ पे डीएम होता था उसके बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं होती थी, वो उनसे ऑलरेडी कई सीनियर अधिकारी यहाँ बैठा करते थे। एसीओ भी कई बार डीएम से सीनियर होते हैं और तीनों प्राधिकरणों के जो चेयरमैन होते हैं वो तो चीफ सेक्रेटरी और प्रिंसिपल सेक्रेटरी रैंक के होते हैं। तो नोएडा का क्रेज और ज़्यादा घटेगा, यानी कि कोई आईएएस नोएडा का अब डीएम बनने में इंटरेस्ट नहीं लेगा। ठीक इसी तरह से लखनऊ की जहाँ तक बात है, लखनऊ में अथॉरिटी तो एक ही है, बाकी आवास विकास परिषद काम करता है, बट जैसे ही ये सिस्टम लागू होगा वहाँ पे भी डीएम का क्रेज घट जाएगा। अदरवाइज राजधानी में डीएम बनने के लिए, एसएसपी बनने के लिए हर आईएएस और आईपीएस तरसता है। अब दूसरा सवाल ये उभरता है कि इस सिस्टम के चेंज होने से क्या सुधार आएगा, कैसे सुधार आएगा, क्या अधिकार चले जाएंगे पुलिस के पास।
तो अपने यहाँ जो पुलिस एक्ट 1861 है, उस उसके भाग चार में जो है दिया गया है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पावर। आ, वही जो है असल एक तरह से कह सकते हैं लॉ एंड ऑर्डर का आ, पूरा अधिकार उसी के पास था और एसपी को वो डायरेक्ट करता था। अब वो भाग चार वाला अधिकार सीधे कमिश्नर के पास आ जाएगा और जितने भी पुलिस अधिकारी यहाँ पे तैनात होंगे एसीपी लेवल तक, जिसको अभी तक सीओ कहा जाता था, उनके पास मजिस्ट्रेट की पावर आ जाएगी। यानी कि धारा एक सीआरपीसी की धारा एक सौ सात इक्यावन के तहत जो भी कार्रवाई होती है, प्रतिबंधात्मक कार्रवाई होती है, एहतियातन जो कार्रवाई की जाती है, उनको सिटी मजिस्ट्रेट या एसडीएम के कोर्ट में पेश करना होता था। अब वो सीधे एसीपी के कोर्ट में पेश होंगे, वहीं से आ, उनको जमानत दी जाएगी और जो मुचलका भरवाया जाता है, बॉन्ड भरवाया जाता है, सब कुछ वहीं से हो जाएगा। यानी कि अब मजिस्ट्रेट के पास जाने की ज़रूरत नहीं रह जाएगी। पहली बात। दूसरी बात कि लाइसेंसिंग का अधिकार आपने दिल्ली में देखा होगा कि डीसीपी लाइसेंसिंग होता है, जो कि न सिर्फ असलहों का लाइसेंस जारी करता है, बल्कि आरएनआई एक्ट के तहत जो अखबार, जो भी अखबार मैगजीन निकालते हैं, वो सारा का सारा लाइसेंसिंग वाला पोर्शन, सिनेमा हॉल वगैरह वगैरह का सब वहीं से जारी होता है। ठीक इसी तरीके से यदि लाइसेंसिंग का अधिकार इधर दिया जा रहा है, डिटेल अभी आएगा, दिया जा रहा है, तो फिर ये पावर कम हो जाएगा। और यदि एक्साइज वाला, यानी कि जो शराब के ठेके दिए जाते हैं, उसमें यदि वो वाला भी पावर दिया जाता है कि कैसे यहाँ पे चलेगा, तो उसमें भी फिर डीएम का बहुत ज़्यादा पावर कम हो जाएगा। एक और बात है कि जैसे इंक्रोचमेंट वगैरह के लिए अभी तक क्या करते थे कि नगर निगम से या जिला प्रशासन से संपर्क करते थे, अथॉरिटी से संपर्क करते थे, अब वो वाला भी पुलिस के पास पावर आ सकता है। दिल्ली में है ये सिस्टम। तो बहुत ज़्यादा पुलिस के अधिकार बढ़ जाएंगे। इसमें पुलिस के निरंकुश होने का भी डर रहता है कि अब मजि-, मजिस्ट्रेट का उसके ऊपर कोई अंकुश नहीं रह जाएगा। तो देखते हैं कि योगी जी ने जो नया ये सिस्टम लॉन्च किया है, इसके लिए क्या-क्या एहतियात बरता है, क्योंकि निश्चित तौर पे मानिए कि आईएएस लॉबी इस डिसीजन से खुश नहीं है। नाराज़ होना तो स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि उसका अधिकार छीना है और इस पर कई दिनों तक मंथन चलता रहा। एक बात यह है कि गुड़गांव वाला सिस्टम ही लिया जाए। गुड़गांव में अब उसको गुरुग्राम बोला जा रहा है, उसमें वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे आप लॉ एंड ऑर्डर संभालिए, मजिस्ट्रेट वाला थोड़ा सा पावर ले लीजिए, लेकिन लाइसेंसिंग वाला पावर वहाँ पे नहीं है। तो लखनऊ के लॉ एंड ऑर्डर कैसे सुधरता है, क्योंकि प्रदेश की राजधानी है, जैसे ही वहाँ पे कोई छोटी सी भी घटना होती है तो पूरे प्रदेश में जो है हड़कंप मच जाता है। ठीक इसी तरीके से आर्थिक राजधानी नोएडा है, यहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जाता है नोएडा और गाजियाबाद से। पहले कानपुर भी इसी में शुमार था। तो अब आर्थिक राजधानी का यदि एक्सपेरिमेंट सही होगा तो इसके जस्ट बाद जो है गाजियाबाद और कानपुर नगर, वाराणसी, तीन शहरों का नंबर है। तो योगी सरकार ने हिम्मत दिखाई है, अब लॉ एंड ऑर्डर सुधर जाए तब ना, क्योंकि गौरव चंदेल का मसला जो है ये तभी का है जबकि वैभव कृष्ण यहाँ एसएसपी थे, छः तारीख की ये घटना है। आज तक पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला है। तो क्या कमिश्नर, कमिश्नरी सिस्टम लागू हो जाने से कोई त्रिनेत्र तो मिल नहीं जाएगा जो अपराधियों के बारे में पता चल जाएगा, लेकिन उम्मीद ये की जानी चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए कि सिस्टम कुछ सुधरेगा। देखते हैं क्या होता है, जो भी होगा हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.